नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। संसद सदस्यता रद्द होने के बाद राहुल गांधी पार्टी हेडक्वार्टर में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि भारत में लोकतंत्र पर आक्रमण हो रहा है। राहुल ने कहा, संसद में मंत्रियों ने झूठा आरोप लगाया कि मैं विदेशी ताकतों से सहयोग ले रहा हूं। स्पीकर से पूछा तो मुस्कुराकर बोले, मैं कुछ नहीं कर सकता। राहुल गांधी ने कहा कि मैंने आप सबसे काफी बार बोला है कि हिन्दुस्तान में लोकतंत्र पर आक्रमण हो रहा है, इसका हमको हर रोज नए उदाहरण मिल रहा है। सवाल मैंने एक ही पूछा था कि अडानी जी की शेल कंपनीज हैं, उसमें बीस हजार करोड़ रुपए किसने इन्वेस्ट किया? अडानी जी का पैसा नहीं, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस है, पैसा किसी और का है। सवाल ये है कि बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं? मैंने संसद में प्रूफ देकर जो मीडिया रिपोर्ट से मैंने निकाला, अडानी जी और मोदी जी के रिश्ते के बारे में बोला। रिश्ता नया नहीं, पुराना है। जब नरेंद्र मोदी जी गुजरात के सीएम बने थे तब से रिश्ता है। हवाई जहाज की मैंने फोटो दिखाई, नरेंद्र मोदी जी ने अपने मित्र के साथ बैठे बड़े आराम से फोटो खिंचवाई थी। राहुल ने कहा, मैंने संसद में अडानी के घोटाले को लेकर चिट्ठी लिखी, लेकिन कुछ नहीं हुआ। कुछ नेताओं ने बोला मैंने विदेशी ताकतों की मदद ली, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने कई चिट्ठी लिखी पर कोई जवाब नहीं आया। मैंने स्पीकर से कहा कि मुझे बोलने नहीं दिया जा रहा। स्पीकर ने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं आगे भी मोदी जी से पूछूंगा कि बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं। मैं जेल जाने से नहीं डरता। इससे पहले राहुल के साथ प्रियंका गांधी पार्टी दफ्तर पहुंची। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी करते नजर आए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत और छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल, अभिषेक मनु सिंघवी, जयराम रमेश और वेणुगोपाल मौजूद हैं। इससे पहले राहुल गांधी की संसद सदस्यता खत्म होने पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का बयान सामने आया है। गिरिराज ने कहा, जब चारा घोटाले में आदेश आया था और लालू प्रसाद की सदस्यता जाने वाली थी, उस समय राहुल लालू से नहीं मिलते थे। राहुल ने तब ऐसे मामले में अपील के प्रावधान से संबंधित अध्यादेश को फाड़ दिया। लालू जी उनसे समय राहुल को श्राप दिया था। यूथ कांग्रेस भी आज देश भर में अलग अलग प्रदर्शन करेगी। इसके अलावा कांग्रेस ने सोमवार से देश भर में संविधान बचाओ आंदोलन शुरू करने का ऐलान किया है। इसकी रणनीति के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे आज एक अहम बैठक भी करेंगे। इसमें सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी भी आ सकती हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।